नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। जी हाँ, अगर आप औरों का पानी पी रहे हैं तो ये आपके मौत का भी धीरे धीरे कारण बन सकता है। जानना ये बेहद ज़रूरी है। इसीलिए पानी को अगर शुद्ध करना हो तो सबसे पहले कहा जाता है कि उबाल करके पीजिए, सबसे बेस्ट होता है। लेकिन इतना हमारे पास वक्त नहीं होता है या फिर हम इतनी मेहनत नहीं करना चाहते हैं कि पानी को उबाल करके शुद्ध करके पिएं और छान के। आइए जानते हैं कि RO का पानी पीने से क्या होता है एक्चुअली। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बोतल बंद पानी पीने से या RO का फिल्टर किया हुआ पानी पीने से आपके शरीर को कितना भयंकर नुकसान हो सकता है? हम आपको यही बताने जा रहे हैं कि पैकिंग वाला बोतल पानी पीने से शरीर को किस हद तक नुकसान हो सकता है, यहाँ तक कि यह आपकी मौत का कारण भी बन सकता है। हम आपको पूर्णतः स्टेप बाय स्टेप आपको डॉक्टर्स द्वारा किए हुए शोध भी बताएंगे जिन्होंने इस पर शोध किया हुआ है। आज का दौर ऐसा है कि दुनिया दिखावे में मरी जा रही है। हम जब भी सफ़र में या कहीं भी घर से बाहर निकलते हैं, अपने साथ अपने लिए पानी की व्यवस्था करके नहीं चलते। सोचते हैं कि मार्केट में पैकिंग वाला बढ़िया पानी खरीद लेंगे, जबकि पहले पुराने समय में ऐसा होता था, हम जब भी सफ़र में कहीं जाते थे तो अपने घर से ही अपने लिए पानी की व्यवस्था करके चलते थे। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि यह विभिन्न कंपनियों द्वारा बेचा जाने वाला बोतल बंद पानी आपके शरीर को कितना नुकसान कर सकता है? और इस बात को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने भी अपनी एक रिपोर्ट में खुलासा किया है कि फिल्टर किया हुआ या RO का पानी आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। आइए एक शोध पढ़ते हैं जो कुछ एक दिनों पहले न्यूज़पेपर में आया था। RO के पानी में नष्ट हो जाते हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये डॉक्टर मदान का कहना है। दुनिया भर के वैज्ञानिक और शोधकर्ताओं की ओर से की गई शोध के बाद वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने बताया है कि रिवर्स ऑस्मोसिस RO का पानी लगातार सेवन करना मौत का कारण बन सकता है। वैज्ञानिक एवं शोधकर्ता इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि RO प्रक्रिया पानी से बैक्टीरिया खत्म करने के साथ साथ शरीर के लिए जरूरी खनिज कैल्शियम और मैग्नीशियम 92 से 99 प्रतिशत तक नष्ट कर देती है। इससे शरीर का विकास होने के बजाय उल्टा नुकसान होना शुरू हो जाता है। इसी कारण एशिया और यूरोप के कई देशों ने RO पर पूर्ण तौर पर प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि शोध से पता चला है कि RO का पानी लगातार सेवन करने पर हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर जगदीप मदान का कहना है कि RO का पानी शरीर के लिए ज़रूरी मिनरल भी नष्ट कर देता है। शरीर को ज़रूरी मिनरल न मिलने से गंभीर बीमारियां शरीर को घेर लेती हैं और मानव शरीर कोई भी काम करने में असहाय महसूस करने लगता है। कैल्शियम हड्डियों को मजबूती देने में अहम भूमिका निभाता है। RO के पानी के लगातार सेवन से कैल्शियम और मैग्नीशियम नष्ट हो जाने से हड्डियां भी कमज़ोर पड़ने लग जाती हैं। उनका कहना है कि RO को छोड़ प्यूरिफाई पानी का इस्तेमाल कहीं लाभदायक है। उन्होंने कहा कि ट्रेंड है कि महंगी से महंगी चीज़ खरीदी जाए, लेकिन उससे क्या फ़ायदा होगा या क्या नुकसान होगा इस बारे में लोग जानकारी एकत्रित नहीं करते हैं, इसीलिए ये प्रॉब्लम उनके साथ होती है। इतनी तेज़ धूप में हमें अगर ठंडा पानी पीने को मिल जाए तो मज़ा आ जाता है, और अगर यह पानी RO से फिल्टर किया हुआ हो तब तो क्या कहने, हम सोचते हैं कि आज तो तबीयत मस्त हो गई। शायद आपको हम जो आपको ये बताने जा रहे हैं ये जानकर ताज्जुब हो रहा होगा कि RO से फिल्टर किया गया पानी सुरक्षित कैसे नहीं हो सकता। जी हाँ, यह असंभव लगेगा ज़रूर, लेकिन आप अंत तक इस वीडियो को अगर सुनेंगे तो आपके समझ में पूरी बात आ जाएगी कि इलेक्ट्रॉनिक मशीनों द्वारा फिल्टर किया गया पानी स्वास्थ्य की दृष्टि से बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है। विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की रिपोर्ट के अनुसार पैकिंग वाला बोतल बंद पानी लगातार लंबे समय तक पीने से आपके स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है और इसके लगातार सेवन से आपको हृदय संबंधी विकार, थकान महसूस होना, मानसिक कमजोरी और मांसपेशियों में ऐंठन या सिरदर्द जैसे कई रोग हो सकते हैं। क्योंकि शोध से पता चला है कि जब RO पानी फिल्टर करता है तो वह इस पानी में से अच्छे एवं बुरे मिनरल्स सभी को बाहर निकाल देता है, क्योंकि उस मशीन को अच्छे या बुरे मिनरल्स की पहचान नहीं होती है और इस तरह का पानी पीने से आपको फ़ायदे की जगह नुकसान पहुंचता है। RO का इस्तेमाल वहीं करना चाहिए जहां डीटीएस की मात्रा बहुत ज़्यादा हो। ऐसे क्षेत्रों में आप RO की मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैज्ञानिक और शोधकर्ता इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि RO प्रक्रिया पानी से बैक्टीरिया खत्म करने के साथ साथ शरीर के लिए ज़रूरी खनिज कैल्शियम और मैग्नीशियम 92 से 99 प्रतिशत तक नष्ट कर देती है। हमने एक और रिपोर्ट पढ़ी थी, उसमें भी आपको यही बात बताई, इसमें भी यही बात है। हम दोनों में इसलिए आपको रिपीट करके ये बात सुना रहे हैं क्योंकि अलग-अलग शोधकर्ताओं ने भी एक ही बात को कहा है। इससे भी साबित होता है कि हमारे लिए ये नुकसानदेह है। इससे शरीर का विकास होने के बजाय उल्टा नुकसान होना शुरू हो जाता है। इसी कारण एशिया और यूरोप के कई देशों ने आरओ पर पूर्ण तौर पर प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि शोध से पता चला है कि RO का पानी लगातार सेवन करने पर हृदय संबंधी विकार, थकान, कमजोरी, मांसपेशियों में ऐंठन इत्यादि गंभीर साइड इफेक्ट पाए गए हैं। आरओ कर देता है जरूरी मिनरल भी नष्ट। जिनके घरों में RO की मशीन लगी रहती है वह लोग बड़ी ही शान के साथ बोलते हैं, फलानी कंपनी का RO लगवाया है, पर यह नहीं जानते कि दिखावे के चक्कर में असल में हमने अपने बीमार बनने का सामान अपने घर में लगा लिया है। लंबे समय तक इसका उपयोग करना वास्तव में नुकसानदायक साबित हो सकता है। इसीलिए जहां तक संभव हो क्लोरीन का इस्तेमाल करें, जिससे कि पानी में उपस्थित लाभदायक बैक्टीरिया नष्ट नहीं होते हैं और इसकी तुलना में ये काफ़ी सुरक्षित भी होता है। RO का पानी फिल्टर करने में पानी में उपस्थित जरूरी कैल्शियम और मैग्नीशियम 90% से 99% तक नष्ट हो जाते हैं। इस तरह का पानी पीने से आपके शरीर में नुकसान होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। यहाँ हम आपकी जानकारी के लिए पुनः बता दें कि एशिया और यूरोप के कई देशों में RO पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लग चुका है। दोस्तों, अगर आपको हमारे इस वीडियो में दी गई RO का पानी वाली जानकारी सही लगे तो कृपया करके आप अपने दोस्तों से भी शेयर करें, जिससे कि यह जानकारी और भी लोगों तक पहुंच सके और हो सके तो वो इससे बच सकें। हमने बताया कि आपके पास इसके लिए सही निदान भी क्या हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। लेकिन इसके साथ-साथ आपको एक बात का ख्याल ऑलवेज रखना चाहिए, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य जो है वो सबसे बेशकीमती धन है हमारे लिए। अगर हम स्वस्थ हैं तो दुनिया के हर एक चीज़ हमारे लिए खूबसूरत है। अगर हमारी बॉडी में कोई भी बीमारी घर कर जाती है, आ जाती है, तो हमारे लिए दुनिया की सारी चीज़ें बेकार हो जाती हैं। इसीलिए सबसे पहले अपने शरीर को स्वस्थ रखना ज़रूरी है। इसके लिए आप उचित मात्रा में पानी का सेवन ज़रूर करें और इसके अलावा अपनी डाइट को ऑलवेज बैलेंस्ड रखें। अगर आप अपने खान पान में नियमित रूप से बदलाव करके हर एक चीज़ को शामिल कर रहे हैं जो कि ज़रूरत होती है, जब शरीर में आपको पता चल रहा है कि मैंने लगातार बहुत दिनों से केवल मीठा मीठा खाना ही खाया है, तो स्वाभाविक सी बात है कि जो आपको चाहिए होगा, विटामिन सी चाहिए होगा, वो नींबू से मिलेगा। आप केवल मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार, तो उसकी कमी तो हो ही रही है शरीर में। इसीलिए अपनी डाइट को बैलेंस रखना ज़रूरी है। सुबह से शाम तक के खाने में ऐसा प्लान बनाएं या डाइट चार्ट बनाएं जिसमें कि हर एक चीज़ शामिल हो, जिससे आप स्वस्थ रह सकें या आपको स्वस्थ रहने में मदद मिल सके। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।